Japanese language को बेसिक से एडवांस तक ले जाते समय हमें कौन-कौन सी प्रॉब्लम्स आती हैं या फिर हम कौन-कौन सी गलतियां कर देते हैं, आज इस वीडियो के अंदर मैं कवर करने की कोशिश करूंगा। Welcome to Nihongomax, मेरा नाम है रवि। तो देखते हैं, सबसे पहले मैंने पहले भी एक वीडियो बनाया था जिसके अंदर मैंने आपको बताया था कि आपको बेसिक जापानीज़ सीखते हुए एडवांस जापानीज़ में जाते हुए आपको कौन-कौन सी चीज़ें बदलनी पड़ती हैं, किस तरह के पैटर्न्स को बदलना पड़ता है। इस वीडियो में थोड़ा सा इससे एडवांस टॉपिक मैं कवर करने की कोशिश करूंगा। देखिए, बेसिक जापानीज़ जब हम सीखते हैं, जिन लोगों ने बेसिक जापानीज़ सीखी हुई है उनको ये बात पता होगी कि हीरागाना काताकाना कांजी क्या होता है। अगर आपको नहीं पता तो आप इंटरनेट पर थोड़ा सा सर्च करके अपना थोड़ा सा इंटरेस्ट बढ़ा के इसको सीख सकते हैं। लेकिन जब हीरागाना काताकाना जो कि स्क्रिप्ट होती है, जैसे A B C D English की स्क्रिप्ट है, तो जापानीज़ में जब हम ये सीख लेते हैं तो हमें लगता है कि कांजी को हमें जैसे एन फाइव बेसिक लेवल की अगर बात करें तो हंड्रेड कांजीज होती हैं, तो हमें ऐसा लगता है कि इन हंड्रेड कांजीज को भी हमें अल्फ़ाबेट की तरह ही सीखना है। जैसे अल्फ़ाबेट को हम लिख लिख के या फिर रिकॉग्नाइज़ करके हम आ, मतलब उसको पहले पढ़ते हैं फिर हम उसको लिखते हैं, तो ऐसे सीखना पड़ता है। ठीक है, बेसिक के लिए वो बात ठीक है, लेकिन जब हम एडवांस लेवल में जाते हैं तो कांजी इतनी बढ़ जाती है, उसका नंबर इतना बढ़ जाता है कि हमें लगता है कि अब हमें बहुत ज़्यादा टाइम चाहिए और जब तक हम इन सबको लिखेंगे नहीं या हम जब तक इनके कॉम्बिनेशंस को याद नहीं कर लेंगे तब तक हम एडवांस में नहीं जा सकते। एक तरह से सोचने का ये तरीका ठीक भी है, लेकिन गलत क्यों हो जाता है? यूजुअली स्टूडेंट्स ये गलत पैटर्न में पढ़ के जापानीज़ को मुश्किल कहने लगते हैं या फिर छोड़ भी देते हैं। क्यों? क्योंकि उनको ये बात बेसिक पता नहीं चल पाती कि अब हमें लिखना बंद करके रिकॉग्नाइज़ करके पढ़ पढ़ के जापानीज़ को सीखना है, ख़ास तौर पे कांजी। क्योंकि मैंने अपने पहले भी videos में बताया कि एडवांस की अगर कांजी की हम बात करें तो वो कॉम्बिनेशंस भी बहुत सारे बना के आ, अपना नंबर और भी बढ़ा लेते हैं। फॉर एग्जांपल अगर एन थ्री यानी कि इंटरमीडिएट लेवल की बात करें तो अराउंड थ्री हंड्रेड कांजीज होती हैं। तो थ्री हंड्रेड कांजीज को अगर हम लिखने की कोशिश करें तो ठीक है, लिख सकते हैं, लेकिन अगर उनके कॉम्बिनेशंस आए आपके सामने तो उनका मीनिंग बिल्कुल बदल जाता है। ठीक है, अगर आपने थोड़ी सी जापानीज़ पढ़ी है तो ये आपको पता होगा, आप कनेक्ट कर पा रहे होंगे कि मैं क्या बात करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो बस इसी चीज़ को आपको अपने हैबिट्स को, अपने पढ़ने के स्टाइल को बदलना है और आपको कॉम्बिनेशंस को सेंटेंस में रीड कर करके पढ़ना है। जैसे कि nihongomax डॉट कॉम पर भी मैंने कॉम्बिनेशंस और सेंटेंसेस की प्रैक्टिस करवा के उनको हिंदी में एक्सप्लेन करके आपको सिखाया है। आप अभी जाके देख सकते हैं nihongomax डॉट कॉम, मतलब अभी नहीं, इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद आप देख सकते हैं। और उसमें आप सैम्पल के तौर पे जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है को देखिए, हर सैम्पल को देखिए, एडवांस लेवल को देखिए, बेसिक लेवल को देखिए, उसमें जो पढ़ने का स्टाइल मैंने बताया है उसको अडॉप्ट करने की कोशिश करिए, आपको बहुत फ़ायदा होगा। आपको ऐसा लगेगा कि एक साल की पढ़ाई मैं छः महीने में कंप्लीट कर सकता हूँ।
एग्जैक्टली uh, अगर आप इस चीज़ को फॉलो करते हैं, जो कि काफ़ी स्टूडेंट्स ने फॉलो किया भी है, उन्होंने छः महीने में ही हर लेवल को पार करके जैसे N three N two के लेवल तक पहुंच के उन लोगों ने अब जॉब्स के लिए अप्लाई करना शुरू कर दिया है। यानी कि उन्होंने थोड़े ही टाइम पहले जापानीज शुरू की थी और अब वो जॉब्स के लिए भी अप्लाई करना शुरू कर गए हैं। ठीक है, तो ये तरीका होता है लैंग्वेज को फास्ट याद करके। अगर याद नहीं भी हुई है तो भी आप स्टार्ट कर सकते हैं जॉब्स के लिए अप्लाई करना, क्योंकि देखिए प्रेशर एक ऐसी चीज़ होती है जो आपको सब कुछ करना सिखा देती है। प्रेशर, अगर आपको इंटरव्यू का प्रेशर आया तो आपको वो जो इंटरव्यू है उसको सीखना कैसे है, जापानीज़ में क्वेश्चन को आंसर कैसे करना है, तो फिर आप सर्च करेंगे। तो मेरे ही चैनल में, nihongomax चैनल में ही आपको बहुत सारी बहुत सारे videos मिल जाएंगे, आपको पूरी सीरीज़ मिल जाएगी जिसमें आपको इंटरव्यू के क्वेश्चंस को सॉल्व करने का तरीका भी पता चल जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से अगर आप अपने पैटर्न को चेंज करेंगे तो बाकी का जो प्रेशर है डेडलाइंस वगैरह का, वो आपको बाकी सारी चीज़ें करना सिखा देगा। ठीक है, तो आप थोड़ा सा इंटरनेट सर्च करिए, सबसे पहले nihongomax डॉट कॉम देखिए और हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर जो इंटरव्यू के videos हैं उनको भी देखिए, आपको सब कुछ सब कुछ पता चल जाएगा। मेरी पूरी पूरी कोशिश रही है हमेशा। Thank you so much.